हलो नमस्कार दोस्तों मैं आरवी सिंग आरवी एटेक चैनल में आपका स्वागत है आज हम डिसकस करेंगे फोर्च लेंडर एर कोल्ड इंजन के मिशिनिंग स्पेर्स के बारे में यह जो स्पेर्स पार्ट मिशिनिंग के टाइम में लगते हैं और उन कंपोनेंट के बारे में भी डिसकस करेंगे जो की मेजर और हालिंग के टाइम में हमको वर्च साप को भेजना पड़ता है मिशिनिंग के लिए ग्राइंडिंग के लिए और रिपेरिंग के लिए जिसमें हम cover करने वाले हैं crankshaft की grinding, cylinder head की repairing, connecting rod की machining and replacement of connecting rod, bushes and bearings तो सबसे पहले चलते हैं वरक साप और आपको दिखाते हैं crankshaft की grinding, cylinder head की machining और उनके wall, wall guide, replacement के बारे में उसके बाद देखेंगे cr bushes यानि connecting rod के जो small end bushes उसको कैसे remove करते हैं और नया कैसे fit करते हैं तो आब हम पहुंच चुके हैं वरक साप में जहां पे crankshaft की grinding और cylinder head की repairing होती है और यह सामने जो रखी हुई है machine यह line boring machine है और यह हमारा crank grinding machine है क्रेंग साप की उस machine की preparation कर रहे हैं तो अभी इसी machine पे crankshaft बंदेगी और उसकी grinding की जाएगी क्रेंग साप बंदने के बाद में सबसे पहले उसका run out चेक करते हैं और बिल्कुल 00 सीधी कर लेते हैं क्रेंग साप तो क्रेंग साप बंद चुके हैं अब इसका run out dial gauge की मदद से बिल्कुल 00 कर लेंगे उसके बाद grinding की start करेंगे तो क्रेंग साप बिल्कुल 00 सीधी हो चिकी है अब क्रेंग साप की grinding start करेंगे एक्शली यह क्रेंग साप अल्री अंडर 10 में चल रही थी अब इसको 20 में grind करना है तो grind करने से पहले coolant start कर लेते हैं ताकि grinding का कोई भी स्पोर्ट हीटिंग स्पोर्ट की पिन पर ना आने पाए तो क्रेंग साप की grinding स्टाट हो गई है सबसे पहले इन्होंने connecting rod bearing वाला pin grinding कर रहे हैं इसके बाद main bearing का पिन ग्राइंड करेंगे जैसा कि चार स्लिटर की क्रिंग साथ में पांच हमारे मेन बेरिंग पिन होते हैं और चार हमारे करिंग राट के पिन होते हैं वन बाई वन एक एक करके ये सारे पिन ग्राइंड कर लेंगे और ये हमारी क्रेंग्ट दस अंडर साइज में थी अब ये 20 अंडर साइज में चली जाएगी इसमें जो बेरिंग लगेगे 20 यूएस के लगेगे जितना हम इसका मट्रियल ग्राइंड करते हैं उसी के कॉर्डिंग हमको बेरिंग मोटी लगानी पड़ती है तो वो और साइज के नाम से आती है जैसा कि इंजन की ओरहालिंग दो टाइप की होती है एक टाप ओरहालिंग होती है उसके अंतरगत हम लोग केवल सिलेंडर हेट का का काम और कनेंटरी राट का का काम प्लस लाइनर फिश्टन रिंग चेंज करते हैं क्रेंग साप को हम डिस्टरब नहीं करते हैं अगर कोई दिक्कत होती है इंजन में लोड ना लेने की समस्या प्लस आइल प्रेसल लोग की भी समस्या होती है उस समय हमको इंजन को मेजर और हाल करना पड़ता है कमपनी के रेक्मेंडेशन के अंसार पहले 8000 घंटे के बाद टाप और हालिंग करनी चाहिए और उसके बाद में टाप और हालिंग के बाद अगले 8-10,000 घंटे के बाद में मेजर और हालिंग करनी पड़ती है मेजर और हालिंग में हम क्रेंक साथ ग्राइंड करते हैं और इसके बेरिंग रिप्लेस्मेंट करते हैं प्लस ओर साइज के बेरिंग लगाते हैं तो यह मेजर कर रहे हैं और इनके अंसार यह अपना चिलेंडर नमबर वन का क्रेंग पिन ग्राइंड हो चुका है जो की 20 वर साइज में आ गया है अब इसमें हम कनेक्टिन राट की बेरिंग फिट करके देखेंगे प्रापर स्मूथ घूम रहा है या नहीं तो कनेक्टिन राट फिट हो गया है बिल्कुल स्मूथ घूम रहा है किलनेस भी बिल्कुल ठीक है बेसिकली कनेक्टिन राट बेरिंग के और क्रेंग पिन के बीच में जो आइल क्लेंस होता है वह उता है लगभग एक थाओ से दो थाओ के बीच में यानि 0.03 mm से 0.05 mm के हैं और कैसे इनको इंसर्ट करते हैं तो यह फोर्मेंस आप है यह पुराने बुस निकाल रहे हैं और इसके बाद में नए बुस डालेंगे तो यह कनेक्टे डाट का पुराना बुस आल्मोस्ट निकल गया है इसमें एक आयल गयलरी रहती है हमारे कनेक्टे डाट के अंदर में जो बिग एंड बेरिंग से स्माल एंड बेरिंग तक थोरो होल रहता है जो कि आपको इसमें दिखाई दे रहा होगा और जो यह बुस लगाएंगे उसका जो होल है इस होल से पूरी तरीके से मैच करा करके ही डालेंगे यह नए बुस की लाइन मिला रहे हैं ताकि हमारा जो होल हो वो इसके कनेक्टे डाट के होल के सामने बुस का भी होल मैच कर जाए बुस जो है कनेक्टे डाट में बिल्कुल टाइट फिट जाता है बुस फिट करने के बाद में पिस्टन पिन की मदद से इसका क्लिरंस चेक करेंगे और उसको प्रापर मिंटेंड करेंगे गजन पिन और सी आर बुस के बीच में जो क्लिरंस रहता है वो एक थाव के आसपास रहता है यानि 0.03 mm के राउंड में तो ये वन बाई वन करके चारो कनेक्टिंग राड में सी आर बुस फिट करेंगे उसके बाद में कनेक्टिंग राड का एलाइमेंट से करेंगे एलाइमेंट में ये देखते हैं कनेक्टिंग राड की बैंडेनेस अगर गनेक्टिंग राड थोड़ा बैंड है इदर उदर तो उसको पूरी तरिके से एलाइन यानि सीधा करके ही देंगे तो अब चलते हैं सिलेंडर हेड की तरफ और देखते हैं सिलेंडर हेड में क्या-क्या रिपेर करते हैं तो यह हैं Slender Head Bold में इन्हों इसका फेस जो है वह वह टीनिंग कीया है यानी翼 Missiddag अभूर दिया है और यह है वाल सीट इसको रब्लेस्मेंट किया यहाँ पर वाल शीट लगी हुई है और नीचे में वाल गाइड है उसको पुरानी निकाल करके नइधाला है होता क्या है इंजिन के चलते चलते वाल और वाल सीट में वेरेंटेयर होता है जिससे वाल सीट वेरेंटेयर हो जाती है और यहां से प्रिसराइज गैसे लीकेज करने लगती है और कंप्रेशन वीक हो जाता है बिसकली वाल का इस्टेंड इन बढ़जाता है, रेक्मेंडेंशन से जधा हो जाता है, अधाईशन इनको रिप्लेस्मेंट करना पड़ता है, वाल का ये हिस्सा जो है सामने जो दिख रहा है यही शीट के साथ प्रापर मेच करता है और इसको मशीनिंग वाला जो वाक्साप वाला है वो प्रापर लाइब करके देता है ताकि यहां से कोई गैसेस लीकेज न हो एर कुल्ड चिलेंडर हेट के बाहरी भाग में फिंस लगी रहती हैं जिससे हीट ट्रांक पर कैपसिटी हेट की बढ़ जाती है और यह है एक्जास्ट पोर्ट इसका यहां से एक्जास्ट हाट गैसेस बाहर निकलती हैं और यह फिंस हैं इसमें और यह है इंजेक्टर ट्यूप इसके अंदर में इंजेक्टर रहता है यहां पर इंजेक्टर लगता है और यह है एर पोर्ट जनरली इग्जास्ट वाल का साइज छोटा होता है और इंलेट वाल का साइज बड़ा होता है तो आज की वीडियो में बस इतना ही फिर मिलते हैं अगले किशी वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो पर प्रफे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकान को दबा लें ताकि हमारे वीडियो स सबसे पहले आप तक पहुचें, थैंक्यू फार वाचिंग, धन्यवाद,